कपिल जी मैं आपको धन्यवाद देता हूं और ये फिल्म बनाने के लिए ये वेब सीरीज बनाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कहां का सक्त्यमेव जहे दे कहां का सक्त्यमेव जहे दे कहां का सक्त्यमेव जहे दे सुप्रिम कोट के जजेज, हाई कोट के जजेज, जरूरी इसको देखें और आतमीं चिंतन करें कि भारत की न्याय प्रणाली कहां पहुंच गई है भारत में टोटल पांच करोड केसेज तो वो हैं जो डिस्टिक कोट हाई कोट सुप्रिम कोट में है इसका मतलब 5 करोड परिवार न्याय की आसा में बैठा हुआ है आना नेवरेज एक परिवार में 6 आदमी रख लीजे यानि 30 करोड लोग न्याय की आस लगाये बैठे हुए हैं 30 करोड का मतलब एक अमेरिका 30 करोड का मतलब बंदरा अस्ट्रेलिया 30 करोड का मतलब 7 कनाड़ा 30 करोड का मतलब 1.5 ब्राजील इतने लोग भारत में न्याय की आस में बैठे हुए हैं और ये 5 करोड केस तो वो है जो डिस्टी कोर्ट, हाई कोर्ट, सुप्रिम कोर्ट में है इसके पैरलल हमारे देश में एक और जुडिसल सिस्टम है उसको कहते ह है तसिलदार, SDM, ADM, DM, कमिस्नर जहां पे चकबंदी के मुकदमे चलते हैं वो इस 5 करोड में काउंटेड नहीं है जो तसिलदार के हां मुकदमा होता है, SDM के हां मुकदमा होता है, ADM के हां होता है, DM के हां होता है, चकबंदी अधिकारी जिसको CEO कहते हैं, DDC कहते हैं, SOC क कहते हैं वो एक इसके पैरलल में है और पाच करोड मुकदमें वहां पे भी चल रहे हैं इसका मैं लाइब इक्जम्पल देना चाहूंगा भारत की ब्लैक जस्टिस सिस्टम का 1985 में जौनपुर में एक दस बीगे जमीन का मुकदमा सुरू हुआ था अभी और सबसे नीचे पायदान पे हैं जिसको कहते हैं चकभंदी अधिकारी 1985 में मुकदमा शुरू हुआ, 2023 आ गया, लगबग 37 साल बीच चुके, 37 साल में ये नहीं हो पाया, कि असली विल किस कौन सी है, दो लोगों ने क्लेम किया, वो कह रहा है, मुझे विल मिली है, 37 साल में ये नहीं डिसाइड हो पाया, असली विल किसकी है, अगर माल लिजे, आज डिसाइड हो जाए, तो CEO के बाद SOC, SOC के बाद DTC, DTC के बाद High Court, High Court के बाद Supreme Court, यानि ये भी 35 साल और लगेगा, सत्तर साल लगेगा, Second Generation मुकदमा लड रही है, Our Lady Second Generation मुकदमा लड रही है, और इसी स्पीड से काम हुआ, मुझे लगता है, Third Generation आके मुकदमा जाके, तब ज सुप्रीम कोट पहुंचेगा, दूसरा एक्जांपल है, ग्लेरिंग एक्जांपल आपको देता हूँ, 1971 के वार में, पाकिस्तान में बं फेकने वाले, पाकिस्तान के फाउजियों के बहुत सारे बैंकर तोड़ने वाले, एक करनल कभोंतरा है, पंच कुला में रहते हैं, दुस्मनों के उन्होंने दात तोड़ दिये, आज 2000 से उनके मकान पे किसी ने कबजा किया हुआ है, 2023 आ चुका है, 2023 साल में वो अपने मकान को नहीं छोड़ा पाए, अभी मामला पंच कुला की डिस्टिक कोट में है, उसके बाद चंडीगर हाई कोट जाएगा, फिर सुप जो नियाई जुडिसल सिस्टम था भारत में जो बनाया गया, वो केवल और केवल भारत को लूटने बाटने के लिए बनाया गया था, चुकि कानून वहीं चल रहा है, एवन हमारा ड्रेस भी वहीं चल रहा है, अंग्रेश काले कपड़े पहनते थे, हम भी काले कपड़े अंग्रेज जून के महीने उनको गर्मी लगती थी एक महीने चुट्टी करके इंग्लेंड चले जाते थे आज भी हमारा हाई कोट सुप्रीम कोट पूरे मही जून बंद रहता है अंग्रेज को अंग्रेजों को Christmas के टाइम में December में चुट्टी मिनाना जाना होता था एक महेने चुट्टी कर चले आते थे आज भी हमारी High Court Supreme Court December में Christmas के टाइम में 15 दिन 20 दिन बंद हो जाती है तो सोच वही है, किताबे वही है, विवस्था वही है, कानून वही है तो सवाविक सी बात है, जस्टिस होगा कहां से, जस्टिस कैसे होगा, हम 2023 में 1860 का इंडियन पिनल कोड लेके घूम रहे, 1861 का पुलिस एक्ट लेके घूम रहे, गवाहों के बयान 1872 के कानून से हो रहे, हमने सब कुछ वर्ड क्लास कर लिया, लेकिन अपने जस्टिस सिस्ट को कंपेर करने की कोशिस ही नहीं किया, जितने में एक एरपोर्ट बनता है, एक एरपोर्ट बनाने में 25,000 करोड की लागत आती है, अगर हमारी सरकारों ने एक एरपोर्ट की कीमत जुडिस सिस्टम पर खर्च कर दिया होता, तो हमारी नियाएक ब्यवस्ता अच्छी हो घटिया चुकी एकाउंटिबिल्टी नहीं है, जुडिस सिस्टम में कोई एकाउंटिबिल्टी नहीं है, किसी के साथ न्याय हो जाए, अन्याय हो जाए, कोई फरक नहीं पड़ता, निर्दोस को जेल हो जाए, जच की कोई एकाउंटिबिल्टी नहीं, दोसी को बेल हो जा बनाया है और इस देश में वर्ड क्लास एरपोर्ट वर्ड क्लास हाइवे वर्ड क्लास सॉपिंग मॉल सब कुछ वर्ड क्लास बना लिया इन फैक्ट अपना मोबाइल का डेटा सुरक्षित रखने के लिए हमारे सांसत विधायक जज आईफोन भी यूज करते हैं अमेरिका क सिंगापूर में क्या अच्छा चल रहा है कनाडा में रेंट का मामला एक डेट में खतम होता है सिंगापूर में अभी कुस दिन पहले एक व्यक्ति के पास 900 ग्राम गांजा पाया गया उसको फासी हुई है दुबारा वहां ड्रग स्मग्लिंग होगी क्या तो भारत में चा चलता है जल्दी उसको नयाय मिल जाए अपराद करने वाला चाहता है मुकदमा लंबा चले भारत का नयाइक सिस्टम अपराद करने वाले के साथ खड़ा है बलातकारी चाहता है उसका मुकदमा तीस साल चलता है भू माफिया चाहता है कि गरीब की जमीन पे कबजा कर ले उसका मुकदमा 50 साल चले और आज की डेट में मुकदमा 50 साल चल रहा है इसका मतलब वरतमान नयाइक सिस्टम बलातकारी के पक्ष में है गू माफिया के पक्ष में है ड्रग स्मगलर के पक्ष में है यूमन ट्रैफिकर के पक्ष में है नकसलियों के पक्ष में है मावादि के पक्ष्न में करें उनके पक्ष़ कर दिया इसको पचा साल के बद कर रहा यह जो सीक्ति सिस्टम होंता है दवा की तरीक एक होगद घडिया होती हैश शरीर as it is नहीं रहता, या तो बिमारी ठीक होती है, या तो बिमारी बढ़ती है, अगर कोई आदमी एक गाउं में किसी के साथ कुछ गलत कर दे, उसको 6 महीने के अंदर सजा हो जाए, साल भर के अंदर हो जाए, दूसरा अपराद वहां नहीं होगा, लेकिन अगर उस व्यक् प्राइड होगा या नीमूनिया होगा, दुर्भाग यवस यह हमारा justice system यही कर रहा है, आज की rate में जितनी समस्याएं है, चाहे वो घुस खोरी है, जमा खोरी है, मिलावट खोरी है, काला बाजारी है, नसा तसकरी है, मानो तसकरी है, सोना तसकरी है, ड्रग स्मगलिंग है या नकसलवाद है, या मावाद है, या कटरवाद है, जो भी समस्याएं, उसका एक बहुत बड़ा कारण यह है, कि हमारा justice system उसको tackle नहीं कर पा रहा है, उसको पकड़ नहीं पा रहा है, और इसलिए भारत में आराजकता है, मैं तो इतने जानता हूँ, ऐसी कोई बीमारी न नहीं, ऐसी कोई समस्या नहीं, जिसका कोई समाधान नहीं, हम हर चीज के लिए बाहर से चीजे खरीदते हैं, हम यह क्यों नहीं देख रहे हैं कि आखिर चाइना का justice system कैसा है, सिंगापूर का कैसा है, कनाड़ा का कैसा है, फ्रांस का कैसा है, और अमेरिका का कैसा है, हम क्य के लगातार, false cases के खिलाफ, इनको मैं देखता रहता हूँ, active रहती है, एक कानुव बन जाए, नार्को पॉलीगरा ब्रेन मेपिंग, और complaint पर undertaking ले लिया जाए, कि जो कुछ मैं सिकायत कर रहा हूँ, इसके लिए मैं अपना नार्को पॉलीगरा ब्रेन मेपिंग कराने के ल परिशान है, फरजी FIR से परिशान है, हजारों परिवार परिशान है, कई बार देखा गया कि जो family के cases होते हैं उसमें, कितने सारे fake cases भी आ रहे हैं, तो जो वास्तों में दोसी हैं, उनको punishment नहीं मिल पा रहा है, जो निर्दोस हैं, उनके खिलाफ फरजी cases हो रहे हैं, आज इसके परिवारों को देखता हूं जिनके पास बस से आने के लिए हैं, पैसा नहीं है, साइकल से आते हैं ऐसे परिवारों को देखता हूँ जो चाय नहीं पी सकते अपने पैसे से विचारे घर से रोटी बांद के और अचार लेके आते हैं लेकिन वहां मजबूरी में वकील को पैसा देते हैं तो हमारी कोट का चेहरी वास्तों में दलाली का अड़ा बन गया है हमारी कोट का चेहरी भ्रस्टाचार का अड़ा बन गया है और मैं दुख के साथ कहना कुछ हूँगा अदालतों में न्याय हो नहीं रहा है बलकि न्याय बिक रहा है जिनके पास पैसा है उन्होंने कितना बड़ा क्राइम किया हो मर्डर किया हो रेप किया हो उनको जबानत हो रही है और जिनके पास नहीं है वो बिचारे जिल में सड़ रहे हैं कई बार तो अधा गया मैंने मेर मुर्डर किया एक्स अनन सिंग ने लेकिन एक्स अनन सिंग बाहुबली थे उन्होंने थानेदार को 20 लाक रूपे दिया वो वाई अनन सिंग को लिया के जिल में डाल दिया नाम होई यह अब उसके बाद क्या हुआ 20 साल मुकदमा चला और फिर सबूत के भाव में छूट गय तो जिसने मुर्डर किया वो तो कभी जेल गया है नहीं एक निर्दोस जेल गया 10-20 साल के बाद उसने अपना जमीन बेचा सब कुछ किया माबाप सब कुछ तवा हो गये फिर सबूत के भाव में छूट रहा है तो सबूत के भाव में अगर 20 साल के बाद छूट भी गया हो उसका 20 साल कौन लोटाएगा, उसके 20 साल के लिए कौन जिम्मेदार है, उसके 20 साल जो बरबाद हुआ, उसके लिए सम्विधान की सपत लेने वाले जिम्मेदार है, सम्विधान के प्रियंबल में लिखा है, हम आपको जस्टिस देंगे, हम आपको न्याय देंगे, न्याय द जिदान की सपत लेने वालों को वेतन भत्ता गाड़ी बंगला इसलिए मिलता है कि लोगों को न्याय मिल सके सपना हो गया है इसलिए आज आपने जो ये वेब सीरीज बनाई है मैं आपको धन्यवाद देता हूँ एक ऐसे विशेप है जिस पे कोई टच नहीं करता लेकिन जिससे करोड़ों लोग पीडित हैं मैंने का ना पांच करोड़ लोग सीधे डिस्टिक कोट हाई कोट सुप्रि तीस करोड़ों लोग इधर पीडित है तो उधर भी पीडित है वास्तों में बहुत बड़ी संख्या भारत में इसी से पीडित है और आपराद भ्रस्टासार और जितनी वेराजकता चल रही है उसका मूल कारण भी यह है जस्टिस सिस्टम अच्छा हो जाए कानून सक्त हो जाए तो वास्तों में भारत में फिर से राम राज आ सकता है अगर जुडिसर सिस्टम अच्छा हो जाए तो जो राम राम राज की कलपना है धर्म की जय हो अधर्म का नासो प्राडियों में सद्वावना हो विशो का कल्याण हो मुझे लगता उसको फिर से जीवित किया सक लड़ती रहती है इनको देखता रहता हूं पहनड नेहाजी आई है यह अपने गानों से मुझे लगता है बहुत अच्छा आप लिखती है और इसी तरीके से कड़वा सorous आप लिखते रहिए कड़वा सच गाते रहिए लोग आज की रेट में यंग जनरेशन करवा सच सुनना चाहती है मीठे जूट ने इस देश में सुगर डाइबिटीस पैदा कर दिया भारत कि वो लोग डाइबिटीस से नहीं पीडित हैं बलकि हमारी बेवस्था को डाइबिटीस हो चुका है और उस डाइ वेब सिरीज आपको विशे साबाद धन्यवाद देता हूं यही निवेदन करता हूं इस वेब सिरीज को ज़्यादा से ज्यादा देखें और खास तवर पर आपके जानने वाले कोई जैज हैं कोई आईएस हैं कोई आईपीयस हैं मंत्री सांसत विधायक हैं उनको भी एक फोन करके वाटसप करके एक बार कहिए कि वो भी इसको जरूर देखें क्योंकि अल्टीमेट लिन्याइक बिवस्था बदलने के जिम्मेदारी उन्हीं की है जिनके जिनको वेतन बत्ता गाड़ी बंगला फ्री एयर टिकेट फ्री रेल टिकेट और व्याइपी बिवस्था मि लिवस्था बिवस्दान मिवाड़ी से ओरूर प्री जिसके लिए्याइब बदलने के एक बार प्री बंगले वेतनों चीमेदा बदलने के जिए अन्हीं क्योंकि वेतनी को थेखेंगी चल्सेट लिएबंगी बिवस्थांफेटारी जिए जिसकेशना वावशनाएबगी झाल झाल